Hello angels, welcome to my channel Ari's fujoshi world. तो चलिए हम अपनी story a sex friends friend's borderline का नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अभी जो है ना, अभी हम एक सीन दे, सीन देखते हैं। इस सीन में जो होता है ना, जाओजान जो है अपने वैन से निकल के आता है और पूछ रहा था कि ईवो यहाँ पे आया नहीं है क्या? तो वहाँ से रिप्लाई आता है कि हाँ अब तक नहीं आया है। फिर जो जान होता है ना, अपने घड़ी देख के बोलता है वो तो तीन घंटे पहले ही आ जाना चाहिए, अब तक क्यों नहीं आया है, ये वर्ड तो थोड़ा सा वियर्ड है। तो फ़ोन करता है, फ़ोन करके ना निकालता है, फ़ोन निकाल के फ़ोन करता है पर कोई उठाता नहीं है। और मतलब जाओजान उसका सुन के ना फ़ोन करने लगता है, बोलता है कि क्या हो गया है। फिर वो ई बोलता है अपने असिस्टेंट को कि तुम ईबो के असिस्टेंट को कॉल करो और कॉल करके मुझे दो। उसकी असिस्टेंट होती है ना, तुरंत हाँ जाओ लॉ से बोल के कॉल करती है। कॉल करती है ना, उधर से भले ही इधर से कोई आवाज़ आए ना, उधर से आवाज़ आता है। जो है ना तुरंत फ़ोन ले लेता है, बोलता है हाँ मैं जाओजान हूँ, क्या हो गया ईबो को? तो उधर से ना वांग ईबो के असिस्टेंट बोलता है कि कुछ हो गया है, जाओ से जाओ वांग लाओसी अभी आ नहीं पाएंगे। और जो जान है ना उसका दिल अब जोर जोर से धड़कने लगता है, बोलता है क्या हुआ है एग्जैक्टली बताओ, क्योंकि उसने तो बोला था कि होटल पहुंचने ही वाला है, तो क्या हुआ है। तब ना उधर से जो वांग ईबो का असिस्टेंट है वो बोलता है कि कुछ इंसिडेंट हो गया है। अब जो जाओ जान गुस्से में आ जाता है, उसका जो अल्फा इंस्टिंक्ट है ना वो जाग जाता है, वो बोलता है मुझे पता है, अब बताओ मुझे क्या हुआ एग्जैक्टली, और बहुत इम्पेशेंटली बोलता है बात को। और ये सुन के ना उधर से जो है वो थोड़ा सा डर जाता है, ऑब्वियसली अल्फा का फेरोमोन जो बोलता है तो थोड़ा सा आदमी डरता ही है। तो उधर से बोलता है कि हम लोग आ रहे थे तो एक ओमेगा है वो हीट में आ गया, वो बहुत दबी आवाज़ में बोलता है, पर जो है ना वांग यीबो उसको लाउड एंड क्लियर सुनता है। और ये सुन के उसका फेस बिल्कुल डार्क हो जाता है, उसके हाथ ठंडे पड़ जाते हैं। उधर से असिस्टेंट बोल रहा होता है कि वांग लाओसी ने उस ओमेगा मेल ओमेगा को उसके साथ लिया, और तब तक जो हो ना उधर से वांग यीबो जाओजन जो है उसको काटता है उसकी बात को और बोलता है कहाँ है वो अभी, क्योंकि मतलब अब वो इतने कोल्ड वॉइस में बोलता है ना कि मतलब उसको भी अब समझ नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा होता कि उसे नहीं पता ये वो क्या किया क्या नहीं, उसे सुनना भी नहीं है जो भी है। तो फिर पूछता है कहाँ है, तो उधर से उसकी असिस्टेंट वांग यीबो की असिस्टेंट बोलती है कि जाओ लाओसी अपने होटल रूम में है। फिर जाओ जन ना अपने ड्राइवर को बोलता है कि जाओ सेपेरियो होटल की तरफ चलो, क्योंकि वांग यीबो ने अपने उसके होटल का एड्रेस उसको दे दिया होता है।
फिर जो है ना wangyibo का असिस्टेंट को जाओजन बोलता है कि मैं आ रहा हूँ और मैं आ जाऊँगा तो फ़ोन करूँगा। उधर से ना wangyibo का असिस्टेंट उसको रोकते हुए बोलता है कि आ जियाओ लाओसी, पर उससे पहले ना wangyibo जो है फ़ोन को काट देता है। जो भी उसका असिस्टेंट बोल रहा था उसे कुछ सुनने का मन नहीं है, कुछ केयर नहीं है। वो अपने ड्राइवर को बोलता है कि कोई प्रेशर नहीं है, बट मैं चाहता हूँ कि उतने डिस्टेंस को तुम जितना जल्दी हो सके कंप्लीट करो। इस एक घंटे के जर्नी को मैं चाहता हूँ कुछ मिनटों में कंप्लीट करो, कैसे भी करो, सेफली पहुँचाओ, मैं तुम्हारा सैलरी आज ही डबल ट्रिपल कर दूंगा इस महीने के लिए। और जितना डिस्टेंस दो घंटे का डिस्टेंस होता है एक सिटी से दूसरे सिटी का, भले ही डीप नाइट है, सड़कें खाली होंगी, फिर भी थोड़ा बहुत तो ट्रैफिक नहीं होगा, फिर भी जो भी है ये एक मतलब थोड़ा सा टेरिबल डिसीजन होता है कि ऐसा नहीं करना चाहिए, पर फिर भी जाओजान के लिए ना ये वर्थ ट्राइंग होता है। जाओजान स्माइल करता है और बोलता है, मतलब wangyibo डिटर, wangyibo देख, जाओजान देखता है ना कि जाओजान का जो ड्राइवर है ना डिटरमाइंड है कि हाँ वो कर लेगा, क्योंकि ट्रिपल द सैलरी बहुत ज़्यादा होता है। तो वो मतलब उसका डिटर्मिनेशन देख के जाओजान फिर से स्माइल करता है, बोलता है कि अगर आपने आधे घंटे में पहुंचा दिया तो जितना बोला है उसके आगे और एक ज़ीरो रहेगा। और जो ड्राइवर हो ना उसका चेहरे से पसीना लग, निकलने लगता है, पर वो एकदम डिटरमाइंड हो जाता है। अब जब पूरा ट्रिप होता है ना, बहुत ही फास्ट ड्राइविंग करता है वो ड्राइवर जो है, वो बहुत प्रोफेशनल है, है ना। जितने भी hard dropping twist and turns थे ना उसको भी बहुत सेफली वो पहुंचाता है। मतलब वो ये देख के ना जाओजान खुद भी अमेज्ड हो जाता है। उसने बिलीव नहीं किया होता कि जेन्युइनली ये ड्राइवर इतना अच्छा होगा। ऑब्वियसली उसने इतना बड़ा स्टा-, इतना बड़ा पर्सन है, इतना रिच पर्सन है, तो उसने ऑब्वियसली एक अच्छे ड्राइवर को चुन रखा होता है, पर इतना अच्छा होगा ना उसे पता नहीं होता है। जाओजान पर जो है ना अमेज तो हो रहा होता है अंदर से, पर उसका फेस जो है ना एकदम काम और कंपोज होता है। पूरे ट्रिप में वो एक शब्द नहीं बोलता है। और जो उनका गाड़ी होता है ना मैक्सिमम स्पीड में जा रहा होता है, और जब स्ट्रेट रोड में होता है ना वो स्पीड तो लग रहा होता है ना एकदम बस एंड तक टच कर रहा है। और जो जाओजान के छोड़ के जो बाकी पैसेंजर्स होते हैं उसमें, वो बस भगवान को प्रे करते हुए आते हैं, अपने बस सीट को उन्होंने ज़ोर से पकड़ा हुआ होता है और बस प्रे कर रहे होते हैं। और जो इस बार जाओजान wangyibo के असिस्टेंट को क्लोज फ़ोन करता है और बोलता है कि मैं बहुत पास हूँ, फ़ोन करके बोलता है। और फिर वो लोग आधे घंटे की जगह जो भी है फोर्टी फाइव मिनट्स में, कहाँ पे दो घंटा बोला था उसको फोर्टी फाइव मिनट्स में पहुँच जाते हैं और सेफली पहुँचते हैं, कुछ इंसिडेंट नहीं होता है। जाओजान बाहर निकलता है और wangyibo अपने मतलब जाओजान अपने ड्राइवर को पैट करता है और बोलता है कि वो एंड में ज़ीरो भले ही नहीं लगेगा, पर जो ट्रिपल मैंने बोला था आपका सैलरी हो जाएगा, उसको मैं बिल्कुल दूंगा आपको। और आपके हार्ड वर्क के लिए थैंक यू और गुड लक। और फिर बाकी लोगों की तरफ देख के भी बोलता है कि जितने लोग मेरे साथ आए हैं आप सबका भी सैलरी डबल है, प्लस मैं बोनस भी दूंगा। और सब साथ में बोलते हैं कि थैंक यू ज़ियाओ लाओसी। फिर ज़ाओजन जो अपना मास्क और कैप पहनता है और बोलता है चलो। जब थोड़ा आगे जाते हैं देखते हैं वांग यीबो का असिस्टेंट ऑलरेडी खड़ा होता है और उसके स्टाफ के साथ, और मतलब एक दूसरे मिलते हैं ना, वो सब मिलके एक रूम में जाते हैं जहाँ पे ऑलरेडी चार लोग रहते हैं, जो कि देख के लग रहा होता है ना मतलब स्टाफ है। और फिर ज़ाओजन मतलब अपना मास्क निकालता है, कैप निकालता है और हाथ बढ़ा के बोलता है उसके रूम का चाबी दो मुझे। और उस रूम में ना बिल्कुल साइलेंस छा जाता है, सब लोग एकदम सरप्राइज हो जाते हैं। मतलब दोनों साइड से ऑब्वियसली ऐसा नहीं है कि वांग यीबो और ज़ाओजन का रिलेशनशिप के बारे में उनको पता नहीं है, सबको पता है, पर उनको ये भी पता है कि रिलेशनशिप जो है ना बस एक कैजुअल फ्लिंग का है, कोई बॉयफ्रेंड नहीं है। वो सोच भी रहे होते हैं कि क्या हम बस एक कैजुअल फ्लिंग या जो भी वो कैजुअल फ्रेंडशिप बेनिफिट का ऑर्डर माने, ऐसा तो नहीं है कि हमारे बॉस का ये ऑफिशियल पार्टनर है। फिर वो सोचते हैं कि भले ही एक कैजुअल पार्टनर हो, है ना, पर फिर भी वो रेड फोनिक्स है, इसका बात कौन रिफ्यूज़ कर सकता है। और वांग यीबो के असिस्टेंट को बिल्कुल पता नहीं होता है कि वो क्या बोले क्या करे, वो कुछ बोल पाता उससे पहले ही ज़ाओजन बोलता है कि मुझे दो अभी। इस बार बिल्कुल अल्फा टोन में वो ग्रॉल करते हुए बोलता है, एकदम हैवी टोन में। फिर जो वांग यीबो का असिस्टेंट होता है वो बोलता है कि I am sorry Zhao Laoshi, Wang Laoshi ने बोला है कि उन्हें कोई डिस्टर्ब नहीं कर सकता और किसी को भी अंदर आना अलाउड नहीं है। अब ये सुन के ना रूम में एक हैवी प्रेशर आ जाता है और जो टेम्परेचर ऐसा फील होता है ना कि दस डिग्री नीचे हो गया है, मतलब पूरा रूम जो है ना अल्फा फेरोमोन से, डार्क फेरोमोन से, एकदम गुस्से वाले फेरोमोन से भर गया होता है। और उन लोग को बिल्कुल समझ में आ जाता है कि अब क्या होने वाला है, क्योंकि डार्क फेरोमोन जो है ना ये अल्फास का यूनिक ट्रेट है। उसे डार्क इसीलिए कहा जाता है जब अल्फा का मतलब इमोशनल स्टेट जो क्रिटिकल हो जाता है, और जब ऐसा हो ना तो उनका अंदर ऐसा मतलब फीलिंग डिज़ायर होता है कि जो वो बोल रहा है वो इमीडिएटली ग्रांट हो, वरना कुछ डेंजरस हो सकता है। और मतलब इन फेरोमोन्स का रोकने का एक ही तरीका है, आइदर उनका जो ओमेगा पार्टनर है या जो भी उनका पार्टनर है वो उनको कूल डाउन करे, या फिर जो डिमांड किया जा रहा है उसको मतलब ग्रांट किया जाए।
और मतलब उनके पास कोई कुछ सिचुएशन नहीं होता है, इसलिए लास्ट में वो हार मान जाते हैं। wangyibo के जो असिस्टेंट या जो भी लोग रहते हैं वहाँ पे उसके पर्सन, वो सब बोलते हैं ओके जाओलर से हम समझ रहे हैं, हम दे रहे हैं आपको। फिर मतलब चुपचाप जो है वो की कार्ड दे देते हैं। जाओजान की कार्ड को हाथ में लेता है और चला जाता है। और उस रूम के सारे लोग जब उसके जाने के बाद थोड़ा सा रिलैक्स साइज से मतलब सांस लेते हैं, बोलते हैं थैंक गॉड, क्योंकि उनको ऐसा लग रहा था उनके पैर हाथ में शक्ति नहीं, वो नीचे गिरने वाले थे, ऐसा उनको फील हो रहा था, इतना हैवी प्रेशर होता है। लिटरली कुछ जो होते हैं थोड़ा वीक होते हैं, वो सचमुच ऐसा नीज के बल में ना फ्लोर में बैठ जाते हैं। अब जो wangyibo के साथ हुआ था ना, सुन के जाओजान को मतलब ऐसा लग रहा होता है कि मुझे बस पहुंचना है वहाँ पे, जो भी हो पहुंचना है। पर जब वो रूम के सामने पहुंच जाता है ना, वो दरवाज़ा खोलने का उसका मन नहीं करता है, क्योंकि वो wangyibo को ओन नहीं करता है। वो wangyibo के पास सेक्स फ्रेंड है, वन ऑफ द मैनी, मतलब कितने फ्रेंड्स होंगे उनके बीच में वो एक एक फ्रेंड है, इकलौता भी नहीं है। और क्या फ़र्क पड़ता है अगर wangyibo किसी और के साथ सेक्स कर रहा है तो, ये तो जाओजान को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए ना। जाओजान को सब कुछ पता है, पर जाओजान लिटरली उस चीज़ को हेट कर रहा होता है, क्योंकि उसे वो नहीं चाहता कि जो चीज़ें वो उसके साथ करता है wangyibo जाओजान के साथ करता है, वो चीज़ें वो किसी और के साथ करे, स्पेशली किसी आ, मतलब अननोन ओमेगा के साथ करे। और जब वो अननोन ओमेगा जो हीट में है, अगर क्या हुआ wangyibo ने अपने हीट में अपने रट में आके उसके नैप में बाइट कर लिया तो। और फिर जाओजान सोचता ना कि इतना टाइम बीत गया है मेरे पहुंचते पहुंचते, मुझे लग रहा है wangyibo ने ऑलरेडी कर दिया होगा। जाओजान का सोच सोच के अपने फीट को वो क्लेंच करता है जोर से, अपनी मुट्ठी को जोर से पकड़ता है और लास्टली ना वो मतलब डिटर्मिनेशन के साथ दरवाज़ा को खोलता है। और खोलता है ना तो उसके अंदर बिल्कुल एकदम डेंस फेरोमोन्स उसे फील होते हैं, एकदम स्ट्रॉन्ग फेरोमोन्स, सिन्नामम वाले फेरोमोन्स जो wangyibo के हैं। पर जब अंदर मतलब एंटर करता है ना तो उसको सरप्राइजिंगली कोई दूसरा फेरोमोन्स फील नहीं होता है, क्योंकि अगर सेक्स हो रहा हो तो दोनों पार्टनर्स का जो फेरोमोन्स होते हैं ना, जो स्मेल होता है वो रूम में फैल जाता है। तो सरप्राइजिंगली ना अभी कोई मतलब दूसरा सेंट नहीं था, कोई मिक्स सेंट नहीं, कुछ नहीं, एकदम प्योर सिन्नामम का जो है ना दालचीनी का जो स्मेल स्मेल है वही आ रहा था। और जो अंदर ना बिल्कुल बेडरूम तक बिल्कुल क्वाइट, कोई नॉइस कुछ नहीं आ रहा था। जाओजान थोड़ा पजल हो जाता है, फिर भी वो धीरे धीरे आगे जाता है। आगे जाके देखता है ना बेड के पास wangyibo जो है ना फ्लोर में ऐसे बैठा हुआ है नीचे अकेले।
और उसको देख के ना जाओजान इतना ज़ोर से शाई करता ना, इतना रिलैक्स फील होता ना। उसके शाई करने के बाद ना जाओजान फील करता है कि उसने अपने सांस को कब से थाम रखा था। फिर वो सोचता है कि वांग यीबो से कोई डिटेल पूछे, फिर सोचता है कि बाद में ये सब होता रहेगा, ये सब अभी कोई मैटर नहीं करता है। अभी इस मोमेंट में वांग यीबो ने किसी के साथ बॉन्ड नहीं किया है, किसी अननोन ओमेगा के साथ वो नेकेड नहीं है बेड में, जो मतलब जिसके लिए ना जाओजन होता है मतलब बहुत ही ज़्यादा थैंकफुल होता है। वांग यीबो जब थोड़ा सा काम और रिलैक्स होता है ना तो देखता है कि कोई इसकी तरफ आ रहा है और मतलब जाओजान को देखता है ना किसी का आने का आहट सुनकर जाओजान जो अपने जॉस को, अपने टीथ को ना जोर से बंद कर लेता है और उसकी अपनी मुट्ठी इतनी टाइट से बांधी हुई होती है ना कि उसकी जो मुट्ठी से ना ऐसे खून लिटरली उसके नेल्स से टपक रहा होता है और उसकी जो आईज है ना एकदम क्लाउडेड थे एकदम सेक्सुअल डिजायर से। उसका जो फेस है ना बिल्कुल रेड था और उसका जो कॉन्शियसनेस है, जो होश में होता है ना एक पर्सन, वो बिल्कुल अब ख़त्म ही होने वाला था, मतलब वो होश में नहीं ही है लगभग समझ लो, होश में नहीं है मतलब बेहोश नहीं है, जो फेरोमोन से इतने ज़्यादा वो इफेक्ट हो गया ना कि उसका रेड ट्रिगर हो गया है। और मतलब अल्फ़ा का रेट जो होता है मतलब वो उसमें उसका कुछ ध्यान नहीं होता है कि क्या हो रहा है उसके आसपास। और वांग यीबो ने खुद को बहुत ही मुश्किल से कंट्रोल किया हुआ था, मतलब इस मोमेंट में वो बस अभी कॉन्शियसनेस खोने ही वाला है, मतलब बिल्कुल ही अब वो फेरोमोन्स के अंडर ही हो जाएगा। इसलिए उसने ना बाहर बॉडीगार्ड्स को बिल्कुल इंस्ट्रक्शन दिया होता है स्ट्रिक्ट कि कुछ भी हो जाए अंदर किसी को आना नहीं चाहिए। और चार लोगों को उसने रोकने के लिए बिल्कुल उस एरिया के बाहर, कॉरिडोर के बाहर दूर जाके उस फ्लोर के बाहर उसको मतलब ऑर्डर दे रखा हो कि इस फ्लोर में ही कोई नहीं आएगा। और जब वांग यीबो भले ही इस सिचुएशन में है ना, उसका जो मतलब सेंसेस है ना वो अभी भी शार्प है, उसको जो फील होता है कि कोई अंदर आया है और मतलब इंट्रूडर आ गया है, उसको मतलब फील करते ही वो गुस्से के मारे अपना ब्लड शॉट आईज से, रेड आईज से ऐसे आंखें गुस्से में देखता है। पर जैसे ही देखता है ना कि वो कौन है पर्सन सामने, उसके जो गुस्से वाला लुक होता है ना वो बिल्कुल तुरंत ही विद इन सेकेंड्स वो मतलब चेंज हो जाता है। और जेंटल और यर्निंग, चाहत वाला जो होता है ना, किसी को हम बहुत चाह के देखते हैं ना और एकदम सॉफ्ट नज़रों से देखते हैं ना, उस नज, उस नज, उन नज़रों में बदल जाता है। उसकी जो आंखें हैं ना फिर से क्लाउडेड हो जाती हैं और वो प्यार से सॉफ्टली बोलता है, मतलब एज अ कंफर्मिंग करते हुए बोलता है कि जान ग, और जान जो है ना फास्ट उसके पास जाता है और बोलते हैं मैं यहाँ पे हूँ। और जो wangyibo है ना अपने हाथ उठाता है, उठा के वो चाहता ना कि सामने जो पर्सन है तुरंत उसके पास आ जाए। एकदम प्लीडिंग टोन में इस बार जान मतलब wangyibo बोलता है कि जान गा। और जान जो होता है ना एकदम खुद को अपने उसके ऊपर फेंक देता है, मतलब ऐसा लग रहा था इतना उसको दया आ रहा होता है ना, बोलता है मेरे प्यारे गोजाई जी, मेरे प्यारे से पप्पी, मैं यहाँ पे हूँ बोल के ना दोनों एक दूसरे को यर्निंग के साथ एकदम इमोशनली ना एक दूसरे को हग करते हैं। और जैसे ही हग में आता है ना, मतलब हग करते हैं, टच में आते हैं, एम्ब्रेस में आते हैं दोनों एक दूसरे के, wangyibo जो है ना xiaozhan के वैनिला सेंट को इनहेल करने लगता है। और जो मतलब वो स्किन में जो इनहेल उसको होता है ना xiaozhan का स्मेल, wangyibo को इतना रिलैक्स फील करता है ना, जो उसके बॉडी में बर्निंग हो रहा होता है ना, जो वो खुद को कंट्रोल किया होता है ना, मतलब उसके अंदर बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता है। और wangyibo ना xiaozhan के नेक में हार्ड सक करता है, एकदम छोटा सा बाइट करता है और उसको सक करने लगता है उसके जहाँ पे ओमेगा मतलब अल्फा ग्लैंड होता है ना वहाँ पे ने, नेक के पास, और लीक करने लगता है ना, उससे xiaozhan को ऐसा फील होता है कि उसके बॉडी के सारे जो गूज बम्स आ गए, उसके बॉडी के सारे हेयर्स खड़े हो गए। और जो wangyibo है ना उसको मतलब फील होता है कि अब वो सह नहीं सकता, वो बस xiaozhan के कपड़े फाड़ने ही वाला होता है कि xiaozhan अपने शर्ट को खोल देता है कि उससे पहले ये डाइजेस्टर हो जाए। और जब xiaozhan का नेकेड बॉडी देख के ना wangyibo उसको टच करता है और उसकी बॉडी के स्किन कांटेक्ट में ना जाओ wangyibo जो है ना इतना सेटिस्फेक्शन फील करता है ना, इतना कामनेस फील करता है कि अपनी वो आंखें बंद कर लेता है। और अपने टंग से, अपने लिप से वो वांग xiaozhan के कॉलर बोन को, चेस्ट को, उसके जो निपल्स होते हैं हर जगह लीक करने लगता है, किस करने लगता है, छोटे छोटे बाइट्स करने लगता है। वो मतलब उसके पूरे बॉडी को ना सहला रहा होता है अपने टंग से। और xiaozhan देखते हैं ना wangyibo जो उसके निपल्स में ऐसे प्यार से देख रहा था और टच कर रहा था ना कि वो खुद फील करता है कि मेरे निपल्स इतने टेस्टी हैं कि क्या, क्योंकि wangyibo जिस हिसाब से उसको टेस्ट कर रहा होता है उसको बहुत ही टेस्टी लग रहा होता है देखने में। और xiaozhan पूछ ही लेता है कि क्या बॉडी ये टेस्टी है क्या, और wangyibo बस हम करता है, हल्का सा बोलता है हम्म, और उसके बाद फिर से उनको सक करने लगता है। देखता है कि wangyibo ने अभी पैंट पहने हुए हैं और इतने टाइट है ना कि इसका मतलब लिटरली ऐसे इसको देख के ना खुद ही xiaozhan को पेन फील हो रहा होता है। वो क्या करता है, किस तरह एक हाथ से wangyibo को पैंट को नीचे खोल, खोल देता है और उसका बेचारा पिटिफुल जो कॉक होता है वो थोड़ा सा हवा में आता है, थोड़ा सा जो है ना रिस्ट्रेन से बाहर आता है।
और फिर वो ना मतलब उसको अपने हाथ से सहलाते सहलाते बोलता है कि रुको, मैं जानगा को हेल्प करने दो, मुझे हेल्प करने दो। और वांग यीबो जो होता है इतना एब्जॉर्ब होता है ना कि जब उसकी मेल बॉडी मेल ऑर्गन को टच किया जाता है ना, वो उसको सरप्राइज कर देता है। और उसकी आंखें जो ऐसे खुल जाती हैं और खुल के मतलब गहरी आंखों से खुल जाती हैं, मतलब सरप्राइज हो जाता है। और फिर वो ज़ाओ को नीचे धक्का मारता है और अपने पैंट जो आधे खुले होते हैं बिल्कुल उठा के खोल के उसको फेंक देता है। और ज़ाओ के लेग्स को, ज़ाओ के पैंट्स खोलता है और ज़ाओ के लेग्स को जितना पॉसिबल हो सके उसको वाइड करता है और बिना कुछ बोले वो ज़ाओ को स्टेप कर देता है, मतलब अंदर डाल देता है। और मतलब ज़ाओ जो है ना आह करके चिल्ला देता है, क्योंकि वो बिल्कुल ही प्रिपेयर तो होता नहीं है, भले ही मतलब इतने बार कर चुके हों फिर भी मतलब होता है ना वांग यीबो इतना लार्ज साइज़ का है कि ना थोड़ा सा उसको पेन फील होता है। और वांग यीबो जो है ना अभी इस मोमेंट में बिल्कुल ही कंट्रोल में नहीं होता है, क्योंकि उसका रट जो है ना अब उसको बिल्कुल ही डेलीरियस बना दिया, उसको बिल्कुल ही होश नहीं है, उसके दिमाग में बस यही ख्याल घूम रहे होते हैं जो हर अल्फ़ा को अपने रट में घूमते हैं कि डोमिनेट, ब्रीड एंड इस मैन को जो मेरे बीनीथ में है, मेरे नीचे है, उसको डोमिनेट करो और ब्रीड करो। ये अल्फ़ा का इंस्टिंक्ट होता है। अब जो ज़ाओ ज़ान है ना प्लेजर और पेन में स्क्रीम करने लगता है, वो चाहता है कि उसकी बॉडी को वो रिलैक्स करे, पर जो भी हो वांग यीबो उसके अंदर है वो रिलैक्स कर ही नहीं रहा पा-, पाता है, क्योंकि जितनी बार भी वो सेक्स करते हैं वांग यीबो ना उसके बॉडी को ओन कर लेता है, उसको पता होता है कि उसको कहाँ टच करना है। ऐसा लग रहा होता है ना कि ज़ाओ ज़ान की अपनी बॉडी को वांग यीबो ज़ाओ ज़ान से बेटर जानता है और वाइस वर्सा है। बिल्कुल वांग यीबो को भी बॉडी को कहाँ टच करने से वांग यीबो को अच्छा फील होगा ना ज़ाओ ज़ान को पता होता है। तो मतलब वांग यीबो जो उसको कर रहा होता है ना ज़ाओ ज़ान बिल्कुल फील कर पाते हैं कि उसके साथ वो क्या कर रहा है। अब जो है ना वांग यीबो ज़ाओ ज़ान के नेक में हार्डली बीट करता है और उसके बाद लिटरली खून निकाल देता है, क्योंकि उसके माइंड में ना वांग यीबो तो अभी बिल्कुल होश में नहीं होता ना, उसके माइंड में यही घूम रहा होता है कि उसको मेट करो, मेट हिम, ये मेरा है, माइंड माइंड मेरे, मेरा मेट है। और वह जहाँ बीट करता है, जहाँ से खून निकल रहा होता है, वो फिर से उसको लीक करने लगता है और जो खून होता है ना उसके साथ ही उसको लीक करने लगता है। पर उसका जो हिप्स है ना वो बिल्कुल अभी स्लो डाउन नहीं होते, वो अभी भी वांग यीबो के साथ कर ही रहा होता है। जब ज़ाओ ज़ान ऑर्गन से मिल जाता है तो वांग यीबो भी मतलब उसके शिवरिंग से मतलब टाइटनेस फील करता है और वो फिर से बाहर निकल के फिर से हैवी थ्रस्ट करता है। और जो इस बार है ना वो ज़ाओ ज़ान के रिस्ट को पकड़ के हाथ के ऊपर रख लेता है और फिर से एकदम हार्ड एंड फास्ट जो अपना थ्रस्टिंग स्टार्ट कर देता है।
और जाओजन ना उसके नीचे मतलब मी मोन कर रहा था, बस मोन ही कर रहा था, कुछ नहीं कर पाता, मोन ही कर रहा था। वांग ईबो के स्टेयर्स गेज को देख, मतलब वो इंटेंसली इतना जाओजन को देख रहा होता है कि जाओजन को ऐसा फील होता है ना कि वांग ईबो का मास्टरपीस जाओजन खुद है। और वांग ईबो भी खुद इतना अच्छा फील कर रहा होता है अपने मास्टरपीस को देख के, मतलब वांग ईबो का जाओजन की बॉडी को देख के अपने नीचे उसके माइंड में एक ही चीज़ घूम रहा होता है कि मेरा है, माइन। और वो लिटरली अपने मुंह से चिल्ला के बोलता है विद इन सेक्स कि माइन, मेरे हो। और इतना ज़ोर से होता है ना कि मोर्निंग जाओजन जो अभी मोर्निंग कर रहा है चिल्ला चिल्ला के उसको भी सुनाई देता है। और पूछता है कि हाँ ईबो। और ईबो का नाम सुन के ना वांग ईबो का मतलब आंखें जो होती है ना और ज़्यादा हंग्री हो जाती है, वो जाओजान को देखने लगता है ऐसे हंग्री नज़रों से। फिर जाओजान बोलता है ईबो मेरी तरफ देखो। पर जाओजान उसको, जाओजान देखता है कि ईबो उसको देख रहा है, फिर भी जो उसकी आंखें ना उसे नहीं देख रही हैं, कुछ और ही देख रही हैं। और ये जो मोमेंट होता है ना जाओजान का ऐसा फील होता है कि जो ये ईबो है, वांग ईबो उसके सामने है, ये उसका है और same time at the same time उसका नहीं भी है। और ये सोच के ना मतलब जाओजन सोचता है कि कितना अनफेयर है। और फिर उसके मन में, जाओजन के मन में बहुत सारे थॉट्स आने लगते हैं। वो सोचता है, उसे उस अननोन, उस स्ट्रेंजर ओमेगा के ऊपर गुस्सा आने लगता है। बोलता है मैं उसे कितना हेट करता हूँ जो वांग ईबो को ऐसे बना सकता है। पर वहीं पे जाओजन अपने स्टूपिड अल्फा को वैसा फीलिंग जो अभी वांग ईबो फील कर रहा है, रट में एकदम पूरा खोया हुआ, ऐसा बना नहीं सकता है। मतलब जाओजन सोच रहा होता है कि मैं हेट कर रहा हूँ इस फीलिंग की कि वांग ईबो इतना टेस्टी डिश है, पर उसे खाने के बाद भी हर बार उसको सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पा रहा है। वांग ईबो एक ड्रग की तरह है कि एक बार ले लो तो उसे बार बार चाहिए, वो सेटिस्फेक्शन मिल नहीं सकता। सेटिस्फाइड होके जब मेरा मन भर गया ऐसा नहीं हो सकता है। पर जब इस उसको ये सब चीज़ें फील हो रही होती है कि वांग ईबो जो है एक टेस्टी डिश नहीं है जो खाने के बाद मन भर जाए, ऐसा नहीं है, वो एक ड्रग है जो एक बार ले लिया तो उसका एडिक्शन हो जाता है। पर ये सब चीज़ें उसको काफ़ी लेट से रियलाइज़ हुए हैं, स्पेशली जब वो उसे पता है कि ये सब वन साइडेड सब कुछ है, उसका सामने से कुछ रिटर्न नहीं होने वाला है। थाउजेंड बोलता है कि ईबो मैं, फिर वो वहीं पे रुक जाता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ ना, ये प्यार करता हूँ ना, वो मतलब उच्चारण नहीं कर पाता है, वो साउंड प्रोनाउंस नहीं कर पाता, वहीं पे रुक जाता है कि उससे ध्यान आता है कि वो क्या बोलने वाला था।
और उससे खुद भी ये रियलाइज़ होता है कि मैं अब समझ गया हूँ कि जो चेंजेस मेरे अंदर फीलिंग्स के अंदर हो रहे थे, जब मैंने सुना कि कोई ओमेगा उसके सामने हिट में है, जो मुझे फीलिंग्स आया, उस समय तो मैं उस चीज़ को ना एक्सपीरियंस नहीं कर पाया, पर अब उसे बिल्कुल ही पता है जाओ जान की कि वो क्या है। वो प्यार है, वो ऑलरेडी वांग यीबो से प्यार में पड़ गया है, लिटरली वो प्यार करने लगा है उससे। अब ये बिल्कुल कैजुअल सेक्स या फीलिंग्स नहीं है, और ये वॉर भी वर्स है और भी ख़तरनाक है। उसकी आँख से पानी निकलने लगता है जाओ जान के, उसकी आंखें भर आती हैं और मतलब जब आंखों से ना पानी टपक टपक करके नीचे गिर रहा होता है साइड में, उसके आईज के साइड से। और वो जाओ जान वांग यीबो की तरफ देखता है और देख के बोलता है कि देखो मुझे, और अपने मन में बोल रहा होता है कि सिर्फ मुझे देखो, ओनली मी, किसी रैंडम ओमेगा या किसी और को नहीं, सिर्फ मुझे, जाओ जान को, तुम्हारे जान को। ये मेरा बॉडी है राइट नाउ जो तुमसे कनेक्टेड है, जो एक अल्फ़ा है, एक फकिंग अल्फ़ा है, बिल्कुल तुम्हारी तरह, कोई ओमेगा नहीं है जिसका सेंड से तुम्हें रेड ट्रिगर हो सके। ये तुम्हारे जैसा ही एक अल्फ़ा है जिसको तुम अभी सेक्स कर रहे हो, ये मैं हूँ जान का। ये सब चीज़ें हैं ना जो जाओजन चिल्ला चिल्ला के बोलना चाहता था, पर ये सब बातें ना उसके गले में ही रुक जाती हैं और उसके मुंह से बस एक रोने का साउंड निकल जाता है। और उसका रोता हुआ देख के ना वांग यीबो नीचे झुकता है और झुक के उसको किस करने लगता है। उसके टीयर्स को ऐसे अपने लिप से किस कर करके बोल रहा होता है कि मत रो। तो जाओजान बोलता है कि नहीं रो रहा हूँ। तो वांग यीबो अभी भी मतलब कुछ होश में नहीं है, फिर भी पता नहीं क्यों उसके अंदर एक फीलिंग आता है कि हाँ मेरे सामने जो है वो रो रहा है। फिर बोलते हैं कि पेनफुल दर्द हो रहा है, अनकंफर्टेबल हो रहा है, और अपने मन में सोच रहा है कि जांगो को बहुत दर्द हो रहा होगा ना। और फिर वांग यीबो जो है ना वो खुद को मतलब अलग करता है और जान जो नीचे फ्लोर में, ठंडे फ्लोर में लेटा हुआ होता है ना, उसको उठाता है और जान पूछ लेता है अपने, मतलब उसको जो उठाता है ना, जान जो है ईबो के नेक में अपने आप को, अपने हाथ को रैप करता है, पूछते क्या, पर जो है ना वांग यीबो वांग यीबो जाओजन है ना वो फील करता है कि वांग यीबो ने फिर से जो अपने डिक को ना जाओजन के अंदर थ्रस्ट किया है और डीपर थ्रस्ट किया है। और वो इस करते करते ही जान को बेड में रखता है और बोलता है कि बेटर, अब अच्छा फील हो रहा है। बोल के जान को हेयर्स को वो किस करने लगता है, उसके स्वेटी फॉरहेड को किस करने लगता है और अपने हाथों से ब्रश करके पसीने को पोंछ रहा होता है। और फिर जान और रोने लगता है इसको देख के, एकदम लिटरली रो रहा होता है वो, पेन के मारे नहीं, दुख के मारे कि कितना भी चैओटिक उसका माइंड हो, कितना भी वो ध्यान में ना होश में ना हो, पर वो फिर भी इतना केयरिंग है। उसका जो केयरनेस है ना वो हमेशा ही ऐसा है, उसका केयरफुलनेस। और जान जो अपनी आंखें बंद कर लेता है और वांग यीबो को टेंडरनेस को फील करने लगता है और उसकी आंखों में ना फिर से पानी भर जाता है।
और जो भी पानी निकल रहा था ना जाओजन की आंखों से, वांग यीबो उसको दोबारा किस कर करके मिटा रहा था। जितनी बार निकल रहा था उतनी बार उसको किस कर रहा था। और जो लॉस्ट एंड कंफ्यूज्ड वानी वांग यीबो है, जो बिल्कुल ध्यान में ना है ना, वो फिर से पूछता है कि अभी भी दर्द हो रहा है, और मन में सोच रहा होता है कि जानगो को क्या हो गया, बहुत दर्द हो रहा है क्या। और जान जो है ना अपना सर हिलाता है, बोलता है बिल्कुल नहीं। और फिर वांग यीबो का फेस को पकड़ के बोलता है कि क्या तुम मुझे पहचान पर रहे हो, मैं कौन हूँ। और जान का मतलब वांग यीबो सोचता है कि क्या जान का कैसे स्ट्रेंज क्वेश्चन कर रहे हैं, जान गए हैं और कौन है। तो सोचता है कि मैं किसी और को जान का क्यों समझूंगा। फिर वो जोर से बोलता है कि मेरे जान का हो। और ये सुन के ना जाओ जान का दिल और उसका ऐस दोनों एक साथ धड़कने लगते हैं और वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। वो वांग यीबो को खींचता है और स्लोली एकदम स्लो स्लो किस करने लगता है। फिर जो है ना जान जो है वांग यीबो को बोलता है, और फिर जो है ना मतलब जान बोलता है ईबो को कि क्योंकि तुमने मुझे अब तक किस नहीं किया है, ऐसा बोल ना थोड़ा सा मतलब उसमें पाउटी रूप में बोलता है। और फिर वांग यीबो बोलता है ना कि मैं अपने जान को सब कुछ दूंगा जो जान का चाहते हैं, जान को किस चाहिए उसे मिलेगा बोल के ना वो जान को किस करने लगता है, वाइल्ड और एग्रेसिव एकदम फोर्सफुल। और वो जान के पतली सी कमर को सहलाता है और मतलब उसके <coughs> सॉरी उसके बॉडी को ना ऐसे किस करने लगता है, टच करने लगता है, उसके निपल्स को ऐसे सहला रहा होता है, अपने फिंगर से उसके साथ खेल रहा होता है। जान जो है ना उम करके ऐसे मून करता है और वांग यीबो की शर्ट के अंदर हाथ डाल देता है। जान चाहता है कि वांग यीबो को शर्ट को खोल दे, पर वांग यीबो जो है ना वो किसको ब्रेक नहीं करना चाहता और उसके जो हाथ सहला रहे होते हैं उसके निपल्स के, जान के निपल्स को, उसको भी वो मतलब होता है ना जो हटाना नहीं चाहता, इसलिए जो शर्ट है ना वो खोलता ही नहीं, वो बस ऐसे ऊपर उठा के ऐसे आर्मपिट्स के नीचे ही रहता है। और जब वांग यीबो को रियलाइज होता है ना कि इसके जांग अभी काफ़ी बेटर है, तो फिर से जो होता है ना वो मतलब डिक को निकालता है अपने जान के अंदर से और फिर से ज़ोर से थ्रस्ट करता है और जान फिर से मोन करने लगता है। और ये चीज़ है ना वांग यीबो जो है ना रिपीटेडली कर रहा होता है, पर वो जान को बीच बीच में लिप्स को छोड़ भी रहा होता है क्योंकि उसको सांस भी तो लेना है ना। और जब छोड़ रहा होता है ना जान के लिप्स को, तो वो उसका जो माउथ है ना जाके जान के निपल्स में जा रहा होता है और उसको सक करना और किस करने में वहाँ बिजी हो रहा होता है। और जान को फूल फील हो रहा होता है ना उसका बॉडी और माइंड जो है ना सब ट्रबल्ड है। जान फिर सोचता है कि किसी से प्यार में पड़ना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि वो इतना इनसिक्योर फील कर रहा होता है ना जान अभी इस टाइम में, इतना कुछ होने के बावजूद भी जान सोच रहा होता है कि मतलब किसी से प्यार में पड़ना बहुत ही मुश्किल है, क्या वो सच में मेरे बारे में ही सोच रहा है अभी।
क्या अभी ईबो बोल दे उसे कि मैं मैं तुमसे प्यार करता हूँ, क्या अभी जान बोल दे कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ तो ईबो उसे एक्सेप्ट कर लेगा? अगर कर लेगा तो शायद जान ना अभी हैप्पीनेस के मारे मर ही जाएगा। पर अगर एक्सेप्ट नहीं किया और ईबो ने रिजेक्ट कर दिया तो शायद सब मर जाएंगे। इसको ये सब सोच रहा होता है ना, फिर से वो डेलीरियस हो गया होता है, फिर से मतलब जो है वांगी वांगी वो देखता है ना कि जान कहीं खो गया है, तो फिर पूछता है क्या हो गया जान का, क्या प्रॉब्लम है? तो जान जो है ना फिर से ईबो को किस करता है, बोलता है बस मेरा नाम लो, और ईबो बोलता है जान का। फाइनली मतलब ईबो जो है ना थोड़ा सा ब्रेक लेता है, अपने कपड़े सारे जो अटके हुए होते हैं इधर उधर सब उठा के खोल देता है और फिर से मतलब उनको किस करने लगता है। फिर जान को जब इधर उधर किस कर रहा होता है नेक में या निपल्स में, तो जान फिर से बोल रहा होता है कि मेरा नाम लो। तो फिर से ईबो बोलता है जान का, तो जान फिर से बोलता है मोर और बोलो, जान फिर से बोलता है जान का। बस वो ऐसे ही करते रहते हैं, एक दूसरे को किस कर रहे हैं, टच कर रहे हैं, किस छोड़ रहे हैं, लव मार्क्स छोड़ रहे हैं। और जो है ना वांग ईबो जाओजन की इंसिस्टेंस में बार बार जान गा जान गा जान गा ही बोल रहा होता है। और मतलब जब जान नहीं भी बोल रहा होता ना, ईबो ना लव मेकिंग करते करते बीच बीच में जान गा जान गा बोल के, मॉर्निंग जान गा, खुद जान जान गा बोल के ईबो खुद भी उसका नाम ले रहा होता है। और जान इसको देख के ना बहुत हैप्पी फील करता है। वो अपने जो लेग्स को ना वांग ईबो के चारों तरफ बहुत टाइटली रैप कर लेता है और अपने फिंगर नेल्स ना जान ईबो के एकदम बैक को स्क्रैच करते हुए अपनी टाइटली अपनी तरफ खींचता है और दोनों मतलब टाइट में एक दूसरे के अम्ब्रेस में लॉक हो जाते हैं और बोलता है जान कि बोलते रहो बोलते रहो, मेरा नाम लेते रहो। और जान ने ईबो को इतना टाइटली अपने नेल्स से स्क्रैच किया होता है ना कि ईबो को थोड़ा सा पेन भी होता है, पर ईबो को बिल्कुल माइंड नहीं करता है और वो जान का जान का बोल के एकदम मन रिपीटेडली ना उसका नाम ले जपते ही जा रहा था, क्योंकि उसके मन में यही चीज़ हो रहा है कि जब भी वो जान का बोलते हैं जान को पसंद होता है ये बात, तो उसका माइंड बना जब होश में नहीं भी होता ना फिर भी वो वही चीज़ कर रहा होता। फिर हमको दिखाया जाता है वे एक प्रीवियस वाला सीन, जब वांगीबो जो होता है ना वो जो एलिवेटर का सीन जो डिस्क्राइब किया गया था वहाँ होता है। तो वहाँ पे ना देखता है कि इसके सामने एक ओमेगा है जो कि लिटरली हीट में है और उसको वो देख रहा होता है कि और उसका हाथ जो है ना ओमेगा के कॉलर में पकड़ा हुआ है, उसको खींच के कहीं ले जा रहा है और वो बोल रहा है कि नो प्लीज़ छोड़ो मुझे। और उसका ये आवाज़ सुन के ना छोड़ो मुझे, उस साउंड को सुन के ना वो देखता, थोड़ा सा होश में आता है, जो उस मोमेंट में लिए होश खो गया होता है ना, होश में आता है, वो लिटरली उस ओमेगा को ज़ोर से धक्का मारता है, अपने हाथ को ऐसे अपने कपड़े में पोंछने लगता है कि जैसे कि उसने गंदी चीज़ खो ली हो, छू ली हो। इतना डिस्गस्टिक फील कर रहा होता है उस सामने वाले ओमेगा के लिए नहीं, उस आदमी को देख के उससे फील नहीं हो रहा होता है गंदा चीज़, उसको अपने ऊपर इतना गंदा फील हो रहा होता है कि उसका अल्फा इंस्टिंक्ट इतने गंदी तरीके से एक ओमेगा के हीट को मतलब ट्रिगर कर दिया, इसलिए खुद के ऊपर उसको गंदगी फील हो रही होती है।
और मतलब जिस हिसाब से उसका ओमेगा मतलब ओमेगा को देख के उसका अल्फ़ा इंस्टिंक्ट मूव किया हो रहा है, वो सोच रहा था कि ये जो सामने वाला ओमेगा एडल्ट या माइनर है ना, शायद उसके दिमाग में ये चीज़ें कुछ चल ही नहीं रही होती है। वांग वो थोड़ा पीछे हटता है, अपने इंस्टिंक्ट को फाइट करते हुए पूछता है कि तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ हैं, तुम तो इतने माइनर लग रहे हो, अकेले क्यों हो, बल्कि ग्रोल करते हुए जान वांग यीबो जो पूछता है। जो मेल ओमेगा होते हैं ना, वॉल में ऐसा थोड़ा सा मतलब हेलन देते हुए पूछता है, बोलता है कि वो नीचे है, मैं स्विमिंग पूल में था और मैं बस अपना सोचा कि स्विमिंग वाला चश्मा है वो लेके आता हूँ, उनको लेने के लिए ही आया मैं, बट सडनली मुझे ना वार्म फील होने लगा, मुझे नहीं पता क्या हो रहा है, मैं कभी हीट में नहीं था, बोल के वो रोने लगता है, बोलते प्लीज़ मुझे हर्ट मत करना। और वांग यीबो जो अपने लिप्स को, टीथ को टाइटली बंद करता है, अपने फीस्ट को क्लेंच करता है कि वो कभी किसी टीन को या किसी एडल्ट को, किसी को भी असॉल्ट तो कभी नहीं कर सकता है, कभी नहीं। वो सेक्स करता है पर दोनों म्यूचुअल होते हैं कि सामने वाला पार्टनर भी उसे आके बोलता है करना है हमें, तो वो म्यूचुअल जो होता है ना, म्यूचुअल सेक्स होता है, वो कभी किसी को असॉल्ट तो बिल्कुल नहीं कर सकता, बोल के वो अपने आप को किस तरह कंट्रोल करता है और अपने स्टाफ को तुरंत बुलाता है और आके बोलता है कि कुछ करो इसके बारे में, मैं अपने रूम में जा रहा हूँ, मेरे रूम में लिटरली कोई नहीं आना चाहिए, कोई नहीं, एक सिंगल सोल भी नहीं आना चाहिए, बोल के वो अपने रूम में चला जाता है और दरवाज़ा टाइटली बंद कर लेता है। अब अभी प्रेजेंट का सीन दिखाता है कि जाओजन जो है मतलब रूम में जो हल्का फुल्का अभी भी सिनेमम का सेंट स्मेल कर रहा होता है, उसको मतलब दिल भर के सांस ले रहा होता है और ले के ना वो बोलता है कि मेरे प्यारे बॉडी, तुम कितने अमेजिंग हो, कितने एडमायरिंग हो, तुमने बहुत अच्छा किया। मतलब जो ये सब बातें हमने सुनी होती है, ये सब बातें ये वांग यीबो जाओजन को बता रहा होता है कि क्या हुआ था उस टाइम में। फिर वांग यीबो बोलता है कि मुझे पता है, मैंने सब बता दिया आपको, आप जाओ, आप सो जाओ, आप तो सो जाओ, आप थोड़ा सा रेस्ट कर लो। पर जाओजन जो अपना हेड सुख करता है, बोलता है कि नहीं, और अपने बेड के पास ना मतलब ऐसा टैप करके बोलता है कि तुम भी यहाँ पे आ जाओ, मुझे तुम्हें बेड में चाहिए। और फिर जान ईबो बोलता है कि नहीं, मैं जा रहा हूँ, थोड़ा बेसिन से पानी लेके आता हूँ, थोड़ा सा तुमको गर्म पानी से साफ करता हूँ। वांग यीबो को मतलब ये ये बात सुन के ना जान जो अपने माउथ खोलता है कुछ बोलने के लिए, पर उससे पहले ही ना वांग यीबो बोलता है ठीक है ठीक है बोल के, मतलब वो उस आइडिया को कि लाएगा पानी गर्म करके और उसको क्लीन करेगा, उस आइडिया को ड्रॉप कर देता है और लिटरली वो बेड के अंदर आ जाता है, ब्लैंकेट से खुद दोनों को ढक लेते हैं और दोनों ना एक दूसरे के जो चेस्ट में स्नगल करके एक दूसरे को पकड़ के कडल करके सो जाते हैं। थाउजेंड के माइंड में ना बहुत सारी चीज़ें घूम रही होती है, मेस में होता है उसका दिमाग। फिर वो सोचता है ना कि अभी ये सब चीज़ें मैटर नहीं करता, अभी इसके सामने जो उसका वार्म पिलो है उसको ये मैटर करता है कि उसे पकड़ के उसे सोना है बस।
चलो जो भी है, आप सोचो क्या हुआ है, आगे देखते हैं क्या होता है आगे भी स्टोरी में। अभी मुझे लग रहा है ना थोड़ा सा पेन वाला सिचुएशन जो है अभी स्टार्ट होने वाला है नेक्स्ट एपिसोड से। पर मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये बहुत ज़्यादा पेनफुल नहीं होगा तो इसलिए आप लोग एंजॉय करेंगे स्टोरी को। और मेरी जो है ना एपिसोड्स में पूरा चैप्टर को कंप्लीट करने के चक्कर में ना बहुत ही मतलब अनइवन बन रहा है जो एपिसोड्स हैं। तो जो भी है, फिर मुझे भी अच्छा नहीं लगता कि चैप्टर ऐसे हैंगिंग में छोड़ दे। तो मैं चैप्टर जहाँ पे एंड हो रहा है वहीं पे कंप्लीट कर रही हूँ। तो इसीलिए जो है ना, जो टाइम ड्यूरेशन एपिसोड्स का मतलब फ्लक्चुएट कर रहा है फ्रॉम एपिसोड टू एपिसोड तो जो भी हो, आप लोग बताना कैसा लग रहा है। और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर देना, क्योंकि देखो अभी तीन बज गए मैं इतने रात तक मतलब इसको रिकॉर्ड कर रही हूँ, क्योंकि दिन को ना आसपास कुछ ना कुछ साउंड आता रहता है ना, एकदम एकदम मुझे साइलेंस मिलता ही नहीं है कि मैं करूँ। इसलिए कर रही हूँ। तो इतना मेहनत कर रही हूँ यार, आप लोग को अच्छा लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर देना यार। सब्सक्रिप्शन नहीं बढ़ेगा ना तो एक एक मोमेंट ऐसा आएगा ना, फिर मन नहीं करेगा कि इतना मेहनत करो, चलो यार कैजुअली करते हैं, वैसा आएगा। तो आप लोग को जेन्युइनली अगर अच्छा लग रहा है, अब मेरा मेहनत दिख रहा है तो आप लोग प्लीज़ जितने भी व्यूअर्स हैं जिन्होंने subscribe नहीं किया है प्लीज़ subscribe कर देना यार। Subscribe करने में कुछ नहीं जाता, जैसे क्लिक ही तो करना है, ठीक है। Okay then bye, thank you, take care.